Hello friends, today we are discussing a mid cap size company Exide Industries. Exide की बात करें तो इनके एनुअल रिपोर्ट से जस्ट मैंने अभी रिव्यू किया है कि इन्होंने लिथियम ऑयल बैटरी में भी काम करना स्टार्ट तो कर ही दिया था, वहाँ पे इन्होंने अपना एक ब्रांड भी लॉन्च कर दिया है एक्साइड इंटीग्रा के नाम से, वो भी मैं आपसे आगे शेयर करूँगा। ये सब मैं देख के आता हूँ एनुअल रिपोर्ट से, जहाँ पे मैनेजमेंट की सैलरी भी मैंने देखी है जो पिछले फाइनेंशियल ईयर के मुकाबले, यानी फाइनेंशियल ईयर अगर हम बीस इक्कीस की बात करते हैं उसके कंपैरिजन में लास्ट फाइनेंशियल ईयर यानी फाइनेंशियल ईयर इक्कीस बाईस में मैनेजमेंट ने अपनी सैलरी डिक्रीज करी है। जी हाँ, और इनके एमडी है उन्होंने अपनी सैलरी ड्रास्टिकली डिक्रीज करी है। मुझे भी भरोसा नहीं हुआ, इसलिए मैंने उसको ध्यान से दो बार देखा दोनों फाइनेंशियल एनुअल रिपोर्ट को। इन्होंने काफ़ी अच्छी सैलरी अपनी डिक्रीज करी है, वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। वीडियो आपने अभी तक लाइक नहीं किया हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं यहाँ पे अपनी पूरी स्टडी करने के बाद आपसे कोई भी वीडियो अपनी शेयर करता हूँ। और यहाँ पे मैं अपनी पोजीशन बता दूँ, ये कंपनी मेरे पोर्टफोलियो में अभी है, हालांकि हमने इसको एक सौ बहत्तर तिहत्तर पे थोड़ा सा अपना सेलिंग करा था, हमारे बेचने के बाद भी ये तीन चार परसेंट बढ़ा था, लेकिन मेरा इसमें टारगेट था कि वन एट्टी या वन नाइन्टी अराउंड आएगा तो हम इसमें सेल करेंगे, लेकिन ये एक सौ छिहत्तर या सेवेंटी सेवन से वापस नीचे आ गया है मार्केट की गिरावट के साथ। Coming to the topic, high देखते हैं तो एक सौ बानवे का हाई है, करंट प्राइस है वन सिक्सटी सेवन, यानी लगभग ट्वेंटी फाइव रुपीज़ डिस्काउंट पे हमारे लिए अवेलेबल है, यानी बारह परसेंट डिस्काउंट है अगर अपने वन ईयर हाई से देखते हैं, और वन ईयर लो से लगभग थर्टी परसेंट ये चल चुका है। पी वैल्यूएशन नाइनटीन का है, ओके है। R O and R O C is also good, eleven and forty nine. Dividend is also very attractive, more than one percent. कोई भी प्लेजिंग की दिक्कत नहीं है शेयर में। डेट की बात करते हैं तो पाँच सौ करोड़ का ज़रूर डेट है, लेकिन कैश दो सौ करोड़ का है, तो तीन सौ करोड़ डेट नेट डेट देखा जाएगा तो कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है कंपनी के लिए। दस साल का अगर हम चार्ट देखते हैं, दस साल में कंपनी ने कोई भी रिटर्न बना के नहीं दिया है। जी हाँ, दस साल पहले भी डेढ़ सौ का था, आज भी शेयर वन सेवेंटी के आसपास देखने को मिल रहा है, तो कोई रिटर्न यहाँ पे बना के नहीं दिया है। बस हाँ ये है कि डिविडेंड के थोड़े बहुत पैसे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को मिले हैं, क्योंकि यहाँ पे मैंने देखा है कि जो इनका नेट प्रॉफिट है वो भी दस सालों में कुछ भी इंक्रीज़ नहीं हुआ है। आज से दस साल पहले भी कंपनी पाँच सौ करोड़ कमा रही थी और आज भी लगभग सात सौ करोड़ रुपए कमा रही है, तो कोई यहाँ पे इंक्रीज अच्छा नहीं देखा गया है। सी ए जी आर की बात करते हैं तो दस परसेंट का भी सी ए जी आर नहीं आता है प्रॉफिट में, उसकी वजह से सेल्स के साथ साथ शेयर प्राइस ने भी सेम उसको रेप्लिकेट किया है। जैसे जैसे शेयर यहाँ पे सेल्स एंड रेवेन्यू के साथ साथ प्रॉफिट बढ़ेगा, वैसे ही उसका मिरर है यहाँ पे शेयर प्राइस, क्योंकि वहाँ पे टॉप लाइन इंक्रीज नहीं हुआ है, ऑब्वियस सी बात है डाउन लाइन भी इंक्रीज नहीं हुआ है, तो उसकी वजह से शेयर प्राइस में भी कोई इजाफा देखने को हमें नहीं मिला है।
अगर हम इसका शॉर्ट टर्म का ग्राफ देखते हैं पिछले छः महीने का, तो अच्छा खासा वहाँ पे अगर हम देखते हैं जून में इसका डाउनफॉल हुआ था, जो मार्केट में ने अभी निफ्टी में लो बनाया था लगभग पंद्रह हज़ार दो सौ तीन सौ के आसपास, तो उस लेवल से लगभग वन थर्टी के लेवल से थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट का जंप हमें दे चुका है। In fact not only Exide, market के सभी player out of hundred player अगर हम देखते हैं तो सौ में से नब्बे शेयरों ने यहाँ पे तीस से चालीस परसेंट का जंप दिखाया है, क्योंकि निफ्टी ने भी वहाँ पे लगभग बीस परसेंट के आसपास जंप दिखाया है। तो अच्छा खासा यहाँ पे जंप देखने को मिला तीन से चार साल में। हालांकि इसके मुकाबले अगर हम देखते हैं अमर राजा बैटरी, जो इसका एक अच्छा कॉम्पिटिटर है, उसने लेकिन यहाँ पे कोई भी इजाफा नहीं दिखाया है। अगर हम पिछले तीन चार महीने की बात करते हैं, वो भी, भी पाँच सौ छः सौ के रेंज में ही चल रहे हैं, जो पहले भी पाँच सौ छः सौ के रेंज में ही था। तो वहाँ पे कोई शेयर प्राइस में इंक्रीज़ नहीं हुआ है। अमर राजा हालांकि हमारे पोर्टफोलियो में रखा हुआ है, अभी कोई भी सेलिंग उसमें नहीं करी है, और यहाँ पे हमने थोड़े से प्रॉफिट पे निकाला है एक्साइड की अगर हम बात करते हैं तो। अब इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स हम देख लेते हैं। जून बाईस में लगभग इसने दो सौ करोड़ का नेट प्रॉफिट बुक किया है। यहाँ पे चार हज़ार करोड़ का था, क्योंकि यहाँ पे एक अदर इनकम इनके पास आई थी अड़तीस सौ करोड़। तो अगर ये लेस कर देते हैं तो दो सौ करोड़ के आसपास ही इसका नेट प्रॉफिट है पिछले तीन चार क्वार्टर से हम देखते हैं तो। और दो साल पहले भी लगभग सेम नेट प्रॉफिट था दो सौ करोड़ के आसपास। एनुअल प्रॉफिट की अगर हम बात करते हैं, अगर फोर्टी थ्री हंड्रेड में से हम थर्टी सेवन हंड्रेड को लेस कर दे, जो कि एक अदर इनकम है, तो लगभग इनका सात सौ करोड़ का प्रॉफिट आता है। और पिछले हम पाँच छः साल में देखेंगे तो सेम इनका प्रॉफिट है सात सौ आठ सौ करोड़ के रेंज में देख सकते हैं आप। और अगर मैं दो हज़ार बारह का प्रॉफिट आपसे डिस्कस करता हूँ, दस साल पहले क्या था बारह तेरह में, तो उस टाइम भी हम देखेंगे पाँच सौ करोड़ के आसपास प्रॉफिट हुआ करता था, बारह में भी साढ़े चार सौ पाँच सौ करोड़। तो ये एक मेन रीज़न है क्योंकि कंपनी ने यहाँ पे कोई भी इंक्रीज़ नहीं दिखाया है नेट प्रॉफिट में, जिसकी वजह से शेयर प्राइस में भी कोई इंक्रीज हमें देखने को नहीं मिला है। टॉप लाइन की बात करते हैं, बारह तेरह में लगभग पाँच हज़ार छः हज़ार करोड़ का यहाँ पे सेल्स हुआ करता था, जो कि हालांकि अब डबल होके लगभग इक्कीस बाईस में देखते हैं तो बारह हज़ार के आसपास है। लेकिन इनके मार्जिन यहाँ पे डिक्रीज हुए हैं, जो कि अभी इलेवन थर्टीन टेन परसेंट के आसपास है, जो कि दस साल पहले हुआ करते थे लगभग फोर्टीन परसेंट के। तो अच्छा खासा यहाँ पे हम मार्जिन में भी दबाव देख रहे हैं। मार्जिन यहाँ पे इंक्रीज होने चाहिए थे, लेकिन कोई भी वहाँ पे इजाफा मार्जिन में नहीं देखा गया है। तो कंपटीशन भी एक यहाँ पे हम यहाँ पे बोल सकते हैं। यहाँ पे हमें इस चीज़ में अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, क्योंकि जो ऑब्वियस सी बात है अदर इनकम है थर्टी सेवन हंड्रेड, उसको इन्होंने यहाँ पे एडजस्ट किया है, जिसकी वजह से यहाँ पे हम देखेंगे कि सी ए जी आर ग्रोथ अगर प्रॉफिट की देखते हैं फाइव इयर्स में फोर्टी परसेंट एंड थ्री इयर्स में सेवेंटी एट परसेंट, जो कि ऐसा नहीं है। अगर ये ऐसा होता तो ऑब्वियस सी बात है हमें ये फिगर देखने को यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं मिलती। दस साल में एक परसेंट का सी ए जी आर रिटर्न दिया है। ऑब्वियस सी बात है हम एफ डी में रखते तो हमें पाँच छः परसेंट का रिटर्न तो वहीं पे आता विदाउट एनी रिस्क।
बैलेंस शीट भी नीट एंड क्लीन है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चौदह हज़ार करोड़ का यहाँ पे टोटल साइज है, सेवेंटी परसेंट कंपनी के पास रिजर्व्स है, पाँच सौ करोड़ का डेट है, तीन सौ करोड़ के दो सौ करोड़ के कैश है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कंपनी के लिए। Now coming to the share holding pattern, promoter ने अपनी होल्डिंग कांस्टेंट रखी है तो ये पॉजिटिव पॉइंट है। हालांकि इंक्रीज़ नहीं किया है तो डिक्रीज भी नहीं किया इन्होंने कोई। एफ आई आई नौ परसेंट की होल्डिंग थी, डी आई आई चौबीस परसेंट, जो कि अब एफ आई ने इंक्रीज किया है थोड़ा सा, डी आई ने यहाँ पे ज़रूर डिक्रीज किया है। पब्लिक होल्डिंग की बात करते हैं तो छब्बीस परसेंट है लेटेस्ट, जो कि पहले था ट्वेंटी वन परसेंट, तो पब्लिक ने माल यहाँ पे इंक्रीज किया है। एफ आई आई ने भी थोड़ा सा इंक्रीज किया है, लेकिन डी आई ने वहाँ पे माल डिक्रीज किया है। डी आई में भी सबसे मैक्सिमम शेयर किसके पास है तो L I C giant insurance firm साढ़े पाँच परसेंट की होल्डिंग है, जो कि पहले छः परसेंट की होल्डिंग थी सितंबर इक्कीस में इन्होंने, लेकिन यहाँ पे डिक्रीज करके दिसंबर ट्वेंटी वन में साढ़े पाँच करोड़ कर लिया है। इसके साथ ही आई सी आई सी आई ने भी ढाई परसेंट की होल्डिंग रखी है कंपनी में। न्यू इंडिया इंश्योरेंस कंपनी ने भी डेढ़ परसेंट की holding, Aditya Birla one point seven percent and Kotak ने भी यहाँ पे एंट्री ली है लेटेस्ट क्वार्टर में वन परसेंट की होल्डिंग के साथ। पब्लिक की होल्डिंग की बात करते हैं तो हैथवे के पास यहाँ पे मोर देन फोर परसेंट की होल्डिंग है। अब मैं आपको इसका वो दिखा देता हूँ जो लिथियम ऑयल में इन्होंने एनुअल रिपोर्ट से मैं आपके लिए लाया हूँ। Introduced first lithium ion based home power backup system branded as Exide Integra. तो ये इन्होंने लिथियम आयन बैटरी पे भी अपना ब्रांड बना दिया है एक्साइड इंटीग्रा के नाम से। तो हालांकि ये बात है कि अमर राजा ने भी यहाँ पे काम दो साल पहले स्टार्ट कर दिया था, वन बिलियन डॉलर उन्होंने इन्वेस्टमेंट रखा था कि आने वाले तीन से चार साल में हम लोग करेंगे लिथियम ऑयल बैटरी, जो कि अभी मॉडर्न बैटरी हम बोल सकते हैं इसे। अगर हम एनुअल रिपोर्ट की बात करते हैं तो फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस में यहाँ पे टोटल आप देखोगे तो लगभग सिक्सटीन सेवनटीन करोड़ के आसपास है, सिक्सटीन पॉइंट फाइव सी आर। इसके M D and C E O है मिस्टर गौतम चटर्जी, उनकी सैलरी थी लास्ट टाइम छः करोड़ से ज़्यादा, छः करोड़ बीस लाख रुपए, जो कि अब डिक्रीज करके मिस्टर गौतम चटर्जी ने, आप देखेंगे यहाँ पे गौतम चटर्जी केवल 58 लाख रह गई है। तो ये मैंने ऐसा देखा नहीं है कभी किसी एमडी एंड सीईओ ने पहले छः करोड़ की सैलरी ली हो, अब उसको अचानक से डिक्रीज करके अंठावन करोड़। लेकिन ठीक है, जो भी है, अब इनकी सैलरी अगर इन्होंने नहीं ली है, पाँच छः करोड़ रुपए बचाए हैं, तो ये बैलेंस शीट में ही कंपनी के रहेंगे, प्रॉफिट में ही वो रहेगा पाँच छः करोड़ रुपए। तो ये एक पॉजिटिव पॉइंट है कि मैनेजमेंट का यहाँ पे इंटेंशन काफ़ी क्लियर है कि सैलरी हमें या तो कम लेनी है या इक्वल लेनी है। इसके अलावा देखोगे और जो भी इनके टॉप प्रमोटर है, मतलब तो टॉप इनके जो डेजिग्नेशन पे बैठे हैं, तो उनकी सैलरी थोड़ी सी इंक्रीज हुई है दस पंद्रह परसेंट की। टोटल सैलरी मैनेजमेंट की बात करते हैं तो ये सिक्सटीन सी आर आता है फाइनेंशियल ईयर इक्कीस बाईस में। तो मैनेजमेंट की सैलरी भी मेरे को ठीक ठाक लगी है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं।
और अगर हम कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग सीलिंग की बात कर लेते हैं तो हमें पता है प्रॉफिट बिफोर टैक्स का टेन परसेंट या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स का हम इलेवन परसेंट कुछ भी पकड़ सकते हैं। तो सात सौ करोड़ का इनका लगभग नेट प्रॉफिट रहता है। तो सात सौ करोड़ में से सत्तर बहत्तर करोड़ में से सोलह करोड़ की सैलरी मुझे ओके लगती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वीडियो आपने अभी तक लाइक नहीं किया हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपने अभी तक यहाँ पे वीडियो देखा है तो एक बोनस आपके लिए है कि फर्स्ट टेन व्यूअर्स जो इस वीडियो को लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे और जिन्होंने अभी तक देखा है, अगर वो अपना ज्वाइन करना चाहते हैं diamond membership तो I will offer ten first commenters, ten first जिन्होंने वीडियो लाइक किया है, कमेंट किया है, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे व्हाट्सएप नंबर पे, तो हम आपको अपना diamond membership 1 मंथ के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट आपको अवेलेबल कराएंगे, जो हम उसमें सर्विस देते हैं। You will come to know कि क्या हम diamond membership में सर्विस देते हैं। जो भी मैं swing trading के लिए ट्रेड लेता हूँ या लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करता हूँ, जो मैं सेलिंग करता हूँ एट टेन फिफ्टीन परसेंट पे, सारे ही नोटिफिकेशन आपको दिए जाएंगे लाइव मार्केट के दौरान। ये बोनस है आपके लिए अगर आपने अभी तक वीडियो देखा है फर्स्ट टेन व्यूअर्स को ओनली। तो अभी तक आपने लाइक नहीं किया होगा, चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो आप करिए, अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं हुआ होगा तो आप उसमें एलिजिबल नहीं होंगे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए सभी लोगों को नमस्कार।